नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है PCB Blasters versus PCB Dynamites के बीच जो खेला जाएगा first match women's national triangular T20 cup का। गाइस, हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोनों ही टीम के हर एक प्लेयर के बारे में बारीकी से। एंड गाइस, ये मैच होगा पाकिस्तान में। पाकिस्तान में जो डोमेस्टिक वुमेन्स मैचेस होते हैं वो भी हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यार बहुत ज़्यादा मैं न्यूज़ आप लोग के लिए लाया हूँ इस वीडियो में। वीडियो आप अंत तक देखना, because जो डोमेस्टिक मैचेस होते हैं उधर के कंपैरिजन में हम लोग टीम बनाएंगे, ना कि इंटरनेशनल के मैचेस के कंपैरिजन में, ठीक है। वीडियो पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हम लोग कवर कर रहे हैं गाइस WOMEN'S NATIONAL TRIANGULAR ये जो सीरीज़ है, साथ ही साथ डोमेस्टिक इंटरनेशनल मैचेस मैं ऑलरेडी एक फर्स्ट मैच का वीडियो डाल चुका हूँ गाइस। कौन सा मैच वो जो होगा गाइस प्रोबेबली पच्चीस से स्टार्ट होने वाला है, मल्टा टी टेन का फर्स्ट मैच का वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल दिया, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। बांग्लादेश टी ट्वेंटी का वीडियो और शायद कल तक आ जाएंगे। तो यार सब कुछ हम लोग कवर करते हैं सभी इंटरनेशनल डोमेस्टिक मैचेस, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड चाहो तो हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। ये करेंटली जो मैच मैं कवर कर रहा हूँ वो होगा गाइस हांगकांग टी ट्वेंटी का फाइनल मैच का भी वीडियो एंड टीम सब कुछ आ जाएगा गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। ये रहा fantasyduniya, आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पे जाके, ये नेम डाल के ये चैनल मिलेगा, ज्वाइन हो जाना। और डायरेक्ट लिंक मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, राइट, पिन क्या हुआ रहेगा सबसे ऊपर कमेंट सेक्शन में, तो उधर से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे कमेंट सेक्शन में पिन क्या हुआ रहेगा हमारा चैनल का लिंक। तो मैं चलता हूँ गाइस ANALYSIS सेक्शन में, पूरा वीडियो अच्छे से देखना, खास करके गाइस मिनी जेल अगर विन करना है, जेल अगर विन करना है तो ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा, because हम लोग इस वीडियो में डोमेस्टिक प्लेयर्स के बारे में भी बताएंगे, ठीक है। तो वेन्यू कहाँ होगा, रावलपिंडी स्टेडियम, तो सबको मालूम है। इसमें क्या होता है, चेजिंग थोड़ा मुझे प्रेफरेबल लगा, खास करके शुरू के मैचेस मैं बताता हूँ, because अगर आप देखोगे शुरू के मैचेस जो नेशनल टी ट्वेंटी कप का था, अगर आप देखोगे लास्ट जो मैच हुआ था, फर्स्ट जो मैच हुआ था रिसेंटली प्रोबेबली जो बाबर आजम लोग खेले कुछ दिन आगे पीएसएल का फर्स्ट मैच, उसमें भी चेजिंग हुआ, because शुरू में बैट्समैन को मालूम नहीं चलता पिच कैसा बिहेव करेगा। एंड ये 170 जो मैंने एवरेज स्कोर लिखा, ये जो बॉयज़ का मैचेस है, मेल का मैचेस है, उधर का है, ठीक है। तो ये वुमेंस मैचेस में ज़रूर ये कम होंगे। एंड अगर मैं आपको बोलता हूँ जो इनका डोमेस्टिक मैच था गाइस, मैंने यहाँ पे लिख के भी रखा, ये डिपार्टमेंट टी ट्वेंटी बोल के पाकिस्तान में जो मैचेस हुआ था गाइस, हाँ डोमेस्टिक मैचेस, क्या डिपार्टमेंटल टी ट्वेंटी कप बोल के, तो उसमें स्कोर बहुत कम बन रहे थे, बहुत कम मैच था जो 150 के ऊपर बना। मैक्सिमम मैचेस 100 से 120 के करीब एंड आई थिंक 130 के करीब रन बनेंगे, ठीक है। वो भी कब बनेंगे, अगर जो स्ट्रॉन्ग टीम है आई थिंक BLAW इस मैच में डोमिनेट करेंगे। क्यों करेंगे अब देखते हैं। सिद्रा नवाज एक इंटरनेशनल प्लेयर है, बावन मैच में केवल एक सौ तिरपन रन है, बारह run lower order departmental cup cup का बात कर रहा हूँ मैं। ये हर मैच में ऑलमोस्ट नीचे बैटिंग किया एंड आई थिंक इस मैच में भी नीचे बैटिंग करेंगे। इंटरनेशनल मैचेस में तो बैटिंग ही नहीं मिलता, तो एज अ बैट्समैन अगर आपको इनको लेना है तो मत लो।
कब लोगे इनको? अगर आप चाहते हो कि विकी से आपको पॉइंट चाहिए, मतलब कैचेस वगैरह का, तब आप इनको ले सकते हो, अदरवाइज इनको आप ड्रॉप कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपका विकी बैटिंग से पॉइंट दे। फर्स्ट पॉइंट निकला हम लोग का। जवेरा खान मेरे टीम का मस्ट भी captain vice captain option, probably open करेंगे। डिपार्टमेंटल कप जो हुआ था उसमें अच्छे खेल रहे थे। पाकिस्तान के लिए one of the best batsman है ऑल टाइम बिस्मा मारूफ के बाद। फिर सिद्रा अमीन, आई थिंक मैं इसको प्रेफर करूंगा, ठीक है। अब क्यों करूंगा, इनका देखो 300 रन है 25 मैच में, 23 इनिंग्स। हाँ, रिसेंट रिकॉर्ड 18 वन डाउन, छियासी वन डाउन, ये डिपार्टमेंटल कप का बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये एक अच्छे चॉइस है सिद्रा अमीन, जो जनता ने सिलेक्ट नहीं किया। क्यों नहीं किया? बिकॉज क्रेडिट है नहीं सबके पास, तो इसीलिए इनको ड्रॉप करके रखा। जे रॉफ, तो आई थिंक मैं इनको इनके साथ भी जाऊँ, जो आइडियली जवेरा खान जो है इनका नाम मैंने यहाँ पे बोला, ये जवेरा खान का साथ ओपन करेंगे जे रॉफ, ठीक है। ये 11 मैच 10 इनिंग सत्ताईस, मैंने ये गलत लिख दिया, ठीक है, ये कुछ होगा। ये चार विकेट भी है इनका इंटरनेशनल मैचेस में, ठीक है। बट डोमेस्टिक मैचेस देखो तो यहाँ पे बॉलिंग कर नहीं रहा था, डिपार्टमेंटल कप में इन्होंने बॉलिंग नहीं किया एक मैच में भी, बट इन्होंने बैटिंग ज़बरदस्त किया, पचपन ओपन आठ ओपन। तो आई थिंक मैं प्रेफर करूंगा जे रॉफ को लेना अपने टीम में। अगर आप चाहो तो दूसरे को भी ले सकते हो, बट आई थिंक ये बेटर ऑप्शन है मुझे बैटिंग सेक्शन से, जो आपको लगता है कि ओपन करेंगे, बिकॉज मिडिल ऑर्डर में थोड़ा स्कोर करना मुश्किल होगा जब पावर प्ले खुल जाता है। तो जे रॉफ एक अच्छे चॉइस है, जो अच्छे फॉर्म में थे डिपार्टमेंटल कप में जो हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, लास्ट ईयर इसी टाइम अप्रैल में हुआ था, बट इस साल तो अप्रैल में मैचेस नहीं हो पाया, तो इस अभी हो रहा है। बट ये सेम ऑलमोस्ट सेम टूर्नामेंट था जो अब का टूर्नामेंट है, तो उसमें जे रॉफ का पचपन रन था ओपनिंग करते हुए, एंड ये हर मैच में ओपन किया, तो आई थिंक ये ओपन करेंगे, ठीक है। पार्ट टाइम बॉलिंग करने से वो एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा हम लोग के लिए। एच सज्जाद, आई डोंट थिंक कि खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे, इनका रिकॉर्ड भी मुझे खास लगा नहीं पाकिस्तान का इस बोर्ड इलेवन के लिए। एंड एस चेस्ती, ये डिपार्टमेंटल कप खेला था, एक में फिफ्टी थ्री वन डाउन, एक में अट्ठाईस थ्री डाउन। इनका बैटिंग पोजीशन में कंफर्म नहीं हुआ, एंड आई डोंट थिंक ये टॉप फोर में खेलने वाले, बिकॉज इनके पास टॉप फोर के बैट्समैन है। याकूब का मुझे पता नहीं, रिकॉर्ड्स अवेलेबल है नहीं, अगर खेलते हैं मैं दे दूंगा आपको। ए रियाज इंटरनेशनल है गाइस, राइट आर्म मीडियम करेंगे। एंड ये रियाज जो है इन, ये एक तो मस्ट पिक भी होते हैं हमारे लिए। क्यों होते हैं देखो, बयालीस मैच चौंतीस इनिंग्स चार सौ पचास रन सोलह विकेट। देखो सब तरफ अगर देखते हो तो जवेरा खान के बाद सबसे अच्छा अगर ऑप्शन है कोई कैप्टन वाइस कैप्टन का रियाज है, जो आइडियली टू डाउन की थ्री डाउन बैटिंग करेंगे। हो सकता है चेस्टी टू डाउन खेले तब ये थ्री डाउन खेलेंगे, अदरवाइज इनका बैटिंग पोजीशन है टू डाउन, ठीक है। एच अमजाद, इनका रिकॉर्ड, इनका भी फॉर्म मुझे अच्छा लगा डोमेस्टिक कप में। एक मैच में ओपन किया था बट हर मैच में ओपन नहीं कर रहा था, बट डोमेस्टिक कप में इनका विकेट था, बहुत ज़्यादा विकेट था, ठीक है। एच अमजाद का अच्छे बॉलिंग कर रहे थे, तो आई थिंक मैं इनको प्रेफर करूंगा। एंड और एक चीज़, ये बॉलिंग करेंगे राइट आर्म ऑफ स्पिन। अब ऑफ स्पिनर्स जो होते हैं उनका बॉल फिनिश होता है विकेट में, ठीक है, याद रखना maximum off spinner and left arm orthodox player के विकेट बॉल फिनिश होता है विकेट्स में, जो ज़्यादा चांसेस खुल जाते हैं कि इनको विकेट लेने का, ठीक है। टूबा हुसैन आई थिंक मैं ड्रॉप कर दूंगा। अनाम अमीन मेरे हिसाब से must pick, left arm orthodox मतलब ऐसे मैचेस में जो मतलब थोड़े आप अगर देखोगे तो वुमेंस मैचेस में और एसोसिएट्स देश के मैचेस में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लाइक सोफी एक्लेस्टोन आप बोल सकते हो कितना अच्छा बॉलिंग किया था हमारे लिए गाइस। राजेश्वरी गायकवाड़ भी है, तो सेम अनाम अमीन एक मस्ट पिक होते हैं। ओवरऑल देखो इक्यावन मैच में पचास विकेट, इनको मिस मत करना। ये कुछ था इंटरनेशनल मैच में, हर मैच में विकेट। एंड ये दो गाइस, ये डोमेस्टिक कप जो हुआ था, अब मैंने थोड़ा आगे बोला था गाइस पाकिस्तान में डिपार्टमेंटल कप, तो उसमें भी ये हर मैच में एटलीस्ट एक विकेट ले रहा था, ठीक है। एम तारिक I don't think ये खेलेंगे। परवेज चाहो तो ले सकते हो एज ए क्रेडिट से। इंटरनेशनल मैचेस में ग्यारह मैच में चौदह ओवर डालते हुए छः विकेट। ए नसीर अवेलेबल है नहीं स्टेट। अब देखो हाँ, मेरे एक और डिफरेंशियल प्लेयर एच खलीफ, हाँ हमसा खलीद होगा प्रोबेबली नाम इनका। 66 एक में ओपन किया था गाइस। ये ना प्रोबेबली पाँच मैच खेले थे, मैंने हर मैच का रिकॉर्ड लिखा नहीं बिकॉज वीडियो अननेसेसरी लेंदी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हर मैच में ऑलमोस्ट ओपन कर रहे थे, ठीक है। एक, एक ही मैच था जहाँ पे नीचे खेला था, आई थिंक ये ओपन करेंगे इस मैच में किसके साथ, नहीदा खान के साथ। नहीदा खान 53 मैच 51 इनिंग्स में 603 रन है। अगर देखोगे इनका ये आठ सात ज़ीरो ये तीनों टी ट्वेंटी आई इनिंग्स है एंड पचपन चालीस ये ओ डी आई का इनिंग्स है। मैं इंटरनेशनल मैचेस का बात कर रहा हूँ, इंटरनेशनल प्लेयर है तो इंटरनेशनल मैचेस में ओडीआई में अच्छे फॉर्म में थे, बट टी ट्वेंटी में ये चले नहीं। एंड जो डोमेस्टिक कप हुआ था उसमें भी एक में चार किया था, टू डाउन। खास करके अगर मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको, अगर रिस्क लेना पसंद है और आप रिस्क टेकर हो लाइक मी, तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। क्यों करोगे? बिकॉज आई थिंक ये अगर तीस चालीस रन भी बनाएंगे, इनको इनका स्ट्राइक रेट बहुत नीचे रहता है। ये एक ऑलमोस्ट टी ट्वेंटी में मैं बता रहा हूँ, इनका सत्तर अस्सी के करीब स्ट्राइक रेट रहता है, जो इनको सबसे ज़्यादा दिक्कत देंगे, ठीक है। ओनामी सोहेल ये एक अच्छे चॉइस लग रहे हैं मुझे। चौबीस मैच इक्कीस इनिंग्स में तीन सौ एक। खास करके देखो मैंने अलग से स्ट्राइक रेट लिखा इनका, जो मुझे लगा कि सबसे ज़्यादा है गाइस, जितना भी मैंने इस रिसर्च किया है इन दोनों की टीम के बारे में। 95 स्ट्राइक रेट अच्छे चॉइस है, ओ सोहेल जरूर ले सकते हो। एंड ये राइट आर्म मीडियम बॉलिंग भी कर लेंगे, ठीक है। ए सलीम का स्टैट अवेलेबल है नहीं। इंटरनेशनल मैचेस खेले कुछ, ए जाफर जहाँ पे सत्रह इनिंग्स में एक सौ सैंतालीस, आई डोंट थिंक लेना चाहिए। कायनात इम्तियाज़ का इस जनता शायद इनको कैप्टन बनाएंगे। इनका अगर इंटरनेशनल मैचेस देखो बारह मैच में इकतालीस रन, बाईस ओवर डालते हुए छः ही विकेट है, केवल छः विकेट है गाइस बारह मैच में, केवल बाईस ओवर। मतलब इंटरनेशनल मैचेस में बॉलिंग ज़्यादा मिलता नहीं है। अगर डोमेस्टिक कप उठा के देखो, एक में पाँच लोअर ऑर्डर, एक में तेईस वन डाउन, फिर वन पॉइंट फाइव ओवर में टेन, तो ये अपना ओवर कंप्लीट नहीं करा रहा था। तो कायनात इम्तियाज़ ये ना एक बहुत बड़े पिक होने वाले अगर आप इनको ड्रॉप कर देते हो, खास करके जीएल में तो आराम से कर सकते हो, इवन मिनी जीएल में, बट स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्क होगा, बट शायद आप ले सकते हो। एंड खास करके इनको मैं वीसी नहीं बना रहा हूँ, आप रिकॉर्ड मैंने आपको शो कर दिया, इस रिकॉर्ड के रिकॉर्ड के साथ एटलीस्ट मैं तो वीसी नहीं बनाऊंगा इनको, ठीक है। इराम जावेद एक और अच्छी चॉइस इंटरनेशनल प्लेयर है जो दो सौ अट्ठासी run, two hundred eighty eight run है गाइस थर्टी टू इनिंग्स में। ये मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, बत्तीस टू डाउन एक रिसेंट इनिंग्स था इनका डोमेस्टिक कप में। डी बाइक डायना बाइक गाइस ये ना राइट आर्म मीडियम करते हैं, पाकिस्तान में राइट आर्म मीडियम करेंगे। एंड ओपन एंड में गाइस पाकिस्तान का जो क्वालिटी टॉप ऑर्डर बैट्समैन है वो खेलेंगे गाइस तीनों, लाइक जवेरा खान, जे रॉफ, फिर आ, सिद्रा अमीन। तो डियाना बाइक कितना यूज़फुल होगा, ये दिक्कत देगा, ये सोचने लायक होंगे। खास करके अगर चेजिंग करता है गाइस बी एल ए वुमेन, मतलब इनका अगर सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग होगा तब मैं बाइक को शायद ड्रॉप कर दूँ। Nashra Sandhu left arm orthodox, तो मेरे हिसाब से एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स एक राइट आर्म मीडियम से ज़्यादा बेटर होगा अपनी टीम में, तो इनको ले सकते हो। बाइक गाइस एक हार्ड हिटर बैट्समैन भी है, बट uh, मैं तभी भी प्रेफर करूँगा संधू के साथ जाना आपको। रमीन शमीम का रिकॉर्ड चार मैच तेरह ओवर में एक विकेट है। डिपार्टमेंटल कप में चार पच्चीस जीरो था एक इनिंग्स में। सुहाना तारिक खास मुझे लगी नहीं, शायद मसूमा जरीदा मुझे खुश खुश लगी नहीं। गाइस सुबहाना तारिक का ना एक मैच था डिपार्टमेंटल कप में, मैं बताता हूँ, ये कुछ डोमेस्टिक मैचेस है, यहाँ पे मैंने लिखा जो विकेट लेस गया था, बट डोमेस्टिक जो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी कप था उसमें एक मैच में चार पंद्रह तीन था गाइस इनका। तो ये चाहो तो आप ले सकते हो as a differential player. I don't think कि बहुत ज़्यादा स्कोर होने वाला है, खास करके अगर ये फर्स्ट बैटिंग करता है ना डी वाई ए वुमेन, तब मैच बहुत ज़्यादा शॉर्टेड होगा, तब आप इनका मैक्सिमम बॉलर ले लेना एंड टॉप और टॉप फोर बैट्समैन लेने से इनफ हो जाएगा, आई थिंक ये मुझे लगता है। हाँ, एंड अगर इनका बिकॉज ये ये बहुत लो स्ट्राइक रेट से बैटिंग करेंगे डी वाई ए के बैट्समैन, एंड इनका बैट्समैन मुझे लगे भी नहीं खास। टॉप ऑर्डर क्या होने वाला है बी एल ए वुमेन के, जवेरा खान जेरॉफ के साथ ओपन करेंगे, अमीन वन डाउन खेलेगा, Chishti two down, areas three down, और हो सकता है एरियाज को हार्ड हिटिंग के लिए टू डाउन भेजा जाए, चेस्टी को नीचे भेजा जाएंगे, ये होगा इनका। डी वाई ए वुमेन के लिए एन खान शायद ओपन करेंगे हफ्सा खलीद के साथ, उमैमा सोहेल वन डाउन और टू डाउन खेलेंगे। इनका थोड़ा बैटिंग ऑर्डर मुझे देखना पड़ेगा, आफ्टर टॉस मैं आपको बता पाऊंगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। आई डोंट थिंक कि गाइस कोई भी इतना डिटेल्स में ऐसे अननोन मैचेस कवर कर सकता है, तो इस चैनल के साथ जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी से, एंड टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। ANALYSIS मैं कुछ लिखा नहीं ANALYSIS में, एक्चुअली जल्दी में वीडियो बनाया था बिकॉज आपके तक पहुंचाना था बहुत जल्दी वीडियो। तो departmental T twenty domestic cup जो होता है पाकिस्तान में, most of the matches gone low score, देखो स्पेलिंग में मैंने गलत लिख दिया सॉरी। तो ज़्यादातर मैचेस लो स्कोर से गया था। तो अब देखो लो स्कोर से जाने का मतलब मैं क्या समझाना समझाना चाहता हूँ आपको कि विकेट्स थोड़े ज़्यादा गिर रहे थे गाइस, ऑलमोस्ट सभी मैचेस 130 120 के करीब था, सिर्फ दो मैच था एक सौ वन सिक्सटी सिक्स प्लस बने थे, उसमें से एक मैच में गाइस बड़ा स्कोर था जवेरा खान का और एक में था जे रॉफ का, जो जो दोनों गाइस सेम टीम के लिए खेल रहे हैं। तो इससे इंडिकेट होता है कि गाइस बी एल ए वुमेन मुझे बहुत ज़्यादा बेटर लग, लग रहा है डी वाई ए वुमेन के साथ, मतलब अपोजिशन में। एंड आप अगर कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस करते हो तो इनका प्लेयर्स को ज़्यादा नो, मतलब नॉमिनेट करना है as a captain vice captain, जैसे कि जे खान, इवन जे रॉफ को भी डिफरेंशियल ट्राई करना है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करके टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ एंड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दो। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलने वाला है। मैं जो फिलहाल टीम बनाया टीम बनाया क्यों, ये लॉजिक नहीं है, लॉजिक है गाइस कौन से लॉजिक से मैंने टीम बनाया। देखो हाँ, मैंने क्या किया, रियाज को ले लिया, एच अमजाद मिडिल ऑर्डर करेंगे एंड साढ़े आठ क्रेडिट से आ रहा है तो मैंने इनको ले लिया।
ए बाइक अमीन को ले लिया। इनको मैंने इस एस तारीख को लिया just as a credit saver. हाँ ये चेंज हो जाएंगे तो डोंट वरी, ये लेके सोचना मत ज़्यादा। नजरा संधू को ले लिया जो एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स मैं प्रीफर करूँगा डायना बाइक का ऊपर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स नजरा संधू को, कायनात इम्तियाज़। फिर मैंने इनको लिया एन खान। देखो हाँ नाहिदा खान को मैंने आ, शायद मैं इनको इनका जगह में आप ले सकते हो किसको, डियाना बाइक को, ठीक है, एक चॉइस। जो नेक्स्ट चॉइस होगा, देखो मेरे पास एक भी क्रेडिट नहीं बच रहा, तो मैं चाहता था गाइस एक्चुअली उमाइमा सोहेल को लेना। अगर आप बोलते हो मुझे किसका जगह लेना है, अगर क्रेडिट इश्यूज मेरे पास नहीं होता है तो मैं उमाइमा सोहेल को ले लूँगा इनका जगह में, राइट, किसका, एच अमजाद का जगह, बट मैं फ़िलहाल नहीं ले रहा बिकॉज ये टीम डोमिनेट करेगा ये वाला टीम, तो मैं इनका टॉप थ्री ले लिया, ठीक है, जो टॉप थ्री करेंगे जेर ऑफ ओपन करेगा। और आप कर सकते हो अगर आपको सेफ जाना है तो सीधा जेर ऑफ का जगह उमैमा सोहेल को ले सकते हो। एंड एच अमजद ठीक है बॉलिंग करेंगे गाइस, कुछ बैटिंग से भी पॉइंट देगा, तो इनको मैंने रख लिया। तो कुछ ऐसा टीम होने वाला है। आप अगर सेफ जाना चाहते हो, बट मैंने इनको मिस किया डियाना बाइक को, जो बड़ा रिस्क है बिकॉज मुझे आई थिंक मेरा हिसाब से ये प्रेफरेबल है एस अमीन से, बिकॉज एस अमीन एक बैट्समैन, बेहतर बैट्समैन है। First question, first point. Next point guys, ये जो बॉलिंग करेंगे डियाना बाइक, ये बॉलिंग करेंगे गाइस जे खान को, ठीक है, जे रॉफ भी विकेट लूज नहीं करेंगे मुझे जितना लगता है। एस अमीन बॉल अच्छा बैटिंग कर लेते हैं, तो ये तीनों गाइस बेटर चॉइस है हमारे लिए। जो हमारा टीम का डिफरेंशियल पॉइंट होगा वो होगा सबसे बड़ा ये, इसके ऊपर डिपेंड करेगा गाइस हम लोग हम लोग का टीम विन करेंगे और लॉस करेंगे, बिकॉज जनता 99% मैं बताता हूँ सिद्रा नवाज़ के साथ जाएगा, जो जिनको बैटिंग आना नहीं है गाइस, बैटिंग इनका पास आएंगे नहीं, बट ये अगर विकी से कुछ कैचेस पकड़ लेते हैं तो अलग बात, अदरवाइज मैं आई थिंक मुझे लगता है कि हफ्सा खलीद बेटर चॉइस होंगे। रेस्ट योर चॉइस, मैंने आपको सब कुछ बता दिया कौन कहाँ पे खेलेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys.